आज की खबर मैं आपको बताने जा रही हूँ Bihar में मौसम का क्या हाल है। जी आपको बता दूं, Bihar में मौसम को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि मौसम का जो तापमान में बढ़ोतरी होते हुए नजर आ रहा है। लोग रोड पर निकलना बंद कर दिए हैं। 12 बजे के बाद लोग रोड पर नहीं निकल रहे, क्योंकि लू का जो देखा जा रहा है कि Bihar में हद से ज्यादा गर्मी पड़ रही है और साथ में आपको बता दूं कि लू भी बहुत ज्यादा चल रही है। इसी बीच आगे और क्या कुछ मैं आपको बताऊंगी, आप इस वीडियो में सुनिएगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। Bihar में पहली बार भीषण गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया गया है। जी हां, आपको बता दूं, मुजफ्फरपुर में गर्मी ने 16 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सोमवार को यहां अधिकतम तापमान 40.8 डिग्री और न्यूनतम तापमान 22.7 डिग्री रहा है। प्रदेशवासियों को 2 मई तक भीषण गर्मी झेलनी पड़ेगी। मौसम विभाग ने मंगलवार को 6 जिलों में भीषण गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया है। 15 जिलों में ऑरेंज जबकि 4 जिलों में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। राज्य के बाकी जिलों में गर्म दिन रहने के आसार हैं। राज्य में 2 मई तक अधिकतम तापमान 42 से 44 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। मौसम विभाग के अनुसार सोमवार को भागलपुर व पूर्णिया भीषण गर्मी की चपेट में रहे हैं। पटना, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वाल्मीकि नगर, सुपौल, मोतिहारी, शेखपुरा, गोपालगंज, खगड़िया, बांका, कटिहार व नवादा में लू चली है। मौसम विभाग ने पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, नवादा, शेखपुरा, खगड़िया और भागलपुर जिले के लिए भीषण गर्मी को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया है। सिवान, दरभंगा, सुपौल, पूर्णिया, अररिया, कटिहार, रोहतास, भोजपुर, कैमूर, औरंगाबाद, बेगूसराय, लखीसराय, मुंगेर, जमुई और बांका में लू का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही आपको बता दूं, बक्सर, शिवहर, मधेपुरा और सहरसा के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। ईरान से आने वाला पश्चिमी विक्षोभ 3 मई से प्रदेश के लोगों को गर्मी से राहत देगा। यह एक मजबूत पश्चिमी विक्षोभ है जो 2 मई को जम्मू कश्मीर से टकराएगा। विक्षोभ की मजबूती के चलते अप्रत्यक्ष रूप से Bihar पर भी इसका प्रभाव देखा जा सकता है। रडार और उपग्रह से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में 3 मई से हवा के रुख में बदलाव होगा। इसी कारण प्रदेश के अधिकतम तापमान में 2 से 4 डिग्री सेल्सियस गिरावट आने के आसार नजर आ रहे हैं। वहीं प्रदेश के कई जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने 3 से 5 मई के बीच कई जिलों में हल्की बारिश की संभावना जताई है। पूरा राज्य भीषण गर्मी और लू की चपेट में है। इससे जनजीवन अस्त व्यस्त है। आने वाले दिनों में और ज्यादा तापमान बढ़ने की आशंका है। इससे निपटने के लिए राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने सभी अस्पतालों को अलर्ट कर दिया है।
तो जैसा कि आपने सुना, Bihar में मौसम का रुख बदल दिया है, गर्मी बढ़ते नजर आ रहा है, दिन पर दिन और ज्यादा लू भी चल रही है। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि येलो अलर्ट, रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। कहीं पे येलो अलर्ट तो कहीं पे रेड अलर्ट। अब देखना यह है कि कब मौसम में बदलाव आता है, कब हम लोगों को, कब Bihar वासियों को गर्मी से राहत मिलती है। तो फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही, और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Ek News24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।